नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो में पांच ऐसे index fund के बारे में बताने वाला हूं जो कि मुझे लगता है कि ये best index fund है। इनको चूज करने के दो तरीके मैंने चूज किए हैं, दो तरीके अपनाए हैं सॉरी, जो कि पहला है कि इनके एक्सपेंस रेशियो कम है, दूसरा है कि ये जो भी Index है उसको अच्छे तरीके से ट्रैक करते हैं। इनके पिछले रिकॉर्ड को मैंने कंपेयर किया है Index से, लगभग ये ऑलमोस्ट जिस तरह से Index परफॉर्म करता है उस तरह से आप लोगों का इसने return दिया है। तो मुझे लगता है दोस्तों कि ये दो क्राइटेरिया किसी भी Mutual fund के लिए, चाहे आप लोग डिविडेंड का ऑप्शन चूज कर रहे हो चाहे ग्रोथ का ऑप्शन चूज कर रहे हो, ये बेस्ट तरीका होता है अपने Mutual fund को चूज करने के लिए। मैंने आप लोगों को Last Video में बताया था कि किस तरह से आप लोग अपने लिए best index funds को चूज कर सकते हैं, किन बातों का आप ध्यान रखेंगे और index fund क्या होते हैं, यानी कि एक कंप्लीट कोर्स था, एक कंप्लीट क्लास था index fund के इन्वेस्टमेंट के लिए। तो आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिएगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा या फिर आप लोग आई बटन पे भी उसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, तो मैं आप लोगों को कंप्यूटर स्क्रीन पे लेकर के चलता हूं। उससे पहले कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आ सके। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैंने सबसे पहला index fund आप लोगों के लिए रखा है वो है निप्पॉन इंडिया का index fund. ये Sensex प्लान है, इसमें मैंने आप लोगों को डायरेक्ट प्लान बताया है और ग्रोथ का ऑप्शन बताया है। ये प्लेटफॉर्म दोस्तों जहां पे मैं देख रहा हूं, ये सारे फंड्स में जहां पे आप लोगों को दिखा रहा हूं वो कॉइन का प्लेटफॉर्म है जो कि जीरोधा की तरफ से है। आप लोग अपने भी जहां से भी आप लोगों ने अकाउंट क्रिएट किया हो, जहां से भी अपने Mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहां पे सर्च करेंगे तो आप लोगों को ये डायरेक्ट प्लान्स मिल जाएंगे अगर वो डायरेक्ट प्लान ऑफर करते हैं। बाकी अगर वो डायरेक्ट प्लान ऑफर नहीं करते हैं या फिर अगर आप लोग इन Mutual Funds में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से जाकर के इस फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं डायरेक्टली। आप लोगों को एक से दो मिनट लगेगा अकाउंट क्रिएट करने में, फिर वन डे से आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो मार्केट काफी डाउन है तो आप लोगों को इन्वेस्टमेंट अभी से स्टार्ट कर देना चाहिए, वरना कहीं देर ना हो जाए। तो देखिए इस फंड को आप लोगों को रिकमेंड करने का मकसद ये है कि इस फंड ने काफी अच्छे तरीके से Sensex को ट्रैक किया है। ठीक है, इसका आप लोगों को डिविडेंड प्लान भी मिलता है, ग्रोथ की जगह डिविडेंड भी मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं। अगर आप लोग क्वार्टरली डिविडेंड लेना चाहते हैं, हाफ ईयरली डिविडेंड लेना चाहते हैं, एनुअली डिविडेंड लेना चाहते हैं, तो ये तीनों तरीके के प्लान इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, तो आप लोग उनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इसने Sensex को काफी अच्छे तरीके से ट्रैक किया है, मैंने इनका पूरा कंपैरिजन किया है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों दूसरा रीजन है कि इसका एक्सपेंस रेशियो कम है, 0.10% है डायरेक्ट का और रेगुलर का 0.61% है। तो अगर दोस्तों ये 15% का return मेंटेन करता और आप लोग 25 सालों के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करते पांच हजार रुपए की केवल मात्र सिर्फ, तो आप लोगों का जो अमाउंट बनता वो 1.71 करोड़ रुपीस तक का बनता, ठीक है।
और वहीं पर रेगुलर प्लान में 1.56 करोड़ रुपीस का। अगर आप लोग डायरेक्ट और रेगुलर के डिफरेंस को देखेंगे तो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आप लोगों का 15.77 लाख रुपए और ज्यादा बना करके देता है, ठीक है। जो आप लोगों की इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी, अगर रेगुलर में इन्वेस्टमेंट करते तो इतना पैसा आप लोग खो देते। तो आप लोग देख रहे हैं रेगुलर और डायरेक्ट में डिफरेंस क्या है, और इसीलिए मैंने आप लोगों को ये प्लेटफॉर्म चूज किया कॉइन का कि यहाँ पे आप लोगों को सब कुछ डिफरेंस वगैरह एक ही जगह देखने को मिल जाएगा, तो आप लोगों को परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो आप लोग इसको इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन में सबसे पहला, और मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें मैंने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखा है, मेरे लिए एक ये बेस्ट फंड है, ठीक है। एग्जिट लोड इसका 0.25% है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप लोग सिप के माध्यम से इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो एग्जिट लोड काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप लोग मंथली सिप कर रहे हैं तो आप लोगों की जो सिप जाती है वो आने वाले 365 दिनों के लिए एक तरीके से लॉक हो जाती है। अगर आप उन सिप को निकालते हैं तो आप लोगों को एग्जिट लोड देना पड़ता है, जो कि इसका 0.25% है। कई सारे Mutual Funds के 1% होते हैं, लेकिन इसका काफ़ी कम है, जो कि मुझे एक और अच्छा ऑप्शन लगता है इसमें इन्वेस्टमेंट करने का। दूसरा प्लान है दोस्तों आप लोगों का, वो है LIC mutual fund index plan. ये भी Sensex प्लान को ट्रैक करता है, ठीक है। तो आप लोग इसमें डायरेक्ट प्लान और ग्रोथ ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। डिविडेंड का भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। साठ रुपए के आसपास की इसकी एनएवी है, तो आप लोग एनएवी से मत घबराइए, return आप लोगों का उतना ही बनता है। अगर Mutual fund ग्रो करेगा तो return आप लोगों का उतना ही बनेगा। इनकी यूनिट्स कम डिस्ट्रीब्यूट होती हैं, इसलिए इनकी एनएवीज बढ़ जाती हैं, इनकी प्राइजेस बढ़ जाती हैं। तो आप लोगों को इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं कि उसकी एनएवी सस्ती है, इसकी एनएवी ज़्यादा है। अगर मार्केट परफॉर्म करेगा तो आप लोग चाहे साठ रुपए की एनएवी खरीदे, चाहे छह सौ की एनएवी खरीदे, छह सौ रुपये पे आप लोगों को चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट जो भी return बन रहा है वो छह सौ रुपये पे बनेगा ही। तो अगर आपका कोई भी Index किसी को ट्रैक कर रहा है तो उसी के अकॉर्डिंग आपका return बनेगा। एनएवी को लेकर के आप लोग परेशान मत होइएगा। इसका दोस्तों अगर आप लोग देखेंगे तो मैं इसको ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूं, लेकिन फिर भी ये इसने काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रैक किया है फंड Index को। और दूसरी बात जो मुझे इसकी अच्छी लगती है कि इसने जब मार्केट काफ़ी डाउन रहा है तो भी इस Index ने you know approx Sensex को बीट किया है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत एक्टिवली भी ये फोकस किया जाता है, तो मेरे ख्याल से ये आप लोगों के लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, जो कि LIC का Mutual fund है, Sensex प्लान है ये ग्रोथ का। और मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप लोगों का जो इसमें इन्वेस्टमेंट होगा वो 25 सालों में 5000 की सिर्फ 1.57 करोड़ रुपीस तक की बन जाएगी। और अगर आप लोग रेगुलर प्लान चूज करते हैं तो 14.38 लाख रुपीस आप लोग भूल जाइएगा, ठीक है। और लमसम में आप लोग यहाँ पे आके कैलकुलेट कर सकते हैं। लमसम आप लोग अगर एक लाख का करते तो आप लोगों का जो इन्वेस्टमेंट बनता वो 37.04 लाख होता आने वाले 25 सालों में 15 परसेंट के return पे, ठीक है। एग्जिट लोड इसका एक परसेंट का है, ठीक है। और इसमें आप लोग देख सकते हैं पाँच साल का सीएजीआर return इसका 3.28 परसेंट रहा है, जो कि इस समय के लिए काफ़ी अच्छा है, जबकि कई सारे जो index fund है उनका नेगेटिव return देखने को मिला है, लेकिन इस index fund ने अच्छा return मेंटेन किया है। तो दूसरे ऑप्शन में आप लोग lic mutual fund को भी देख सकते हैं। तो तीसरा जो Mutual fund है दोस्तों, ये मैंने Sensex के लिए आप लोगों को दो बताए हैं, ठीक है। Sensex में डायरेक्ट प्लान ग्रोथ के लिए निप्पॉन का और lic का बताया है। अब निफ्टी की बारी आती है, तो अगर आप निफ्टी को ट्रैक करके इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो uti nifty index प्लान को आप लोग देख सकते हैं। अभी इसकी जो एनईवी है इकसठ रुपए इक्यावन पैसे है, ठीक है। और इसमें आप लोग का जो एक्सपेंस रेशियो है वो काफ़ी अच्छा है, पॉइंट वन जीरो परसेंट का है। तो मुझे लगता है कि ये इन्वेस्टमेंट आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतरीन हो सकता है, क्योंकि यूटीआई के इस index fund ने काफ़ी अच्छे तरीके से निफ्टी को ट्रैक किया है और जिस तरह से निफ्टी ने परफॉर्मेंस दिया हुआ है उसी तरह से इस फंड ने भी परफॉर्मेंस दिया है, ठीक है। तो आप लोगों का एक्सपोजर काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रैक हुआ है इस फंड में। तो मुझे लगता है कि अगर निफ्टी के लिए आप लोग कोई फंड देख रहे हैं तो यूटीआई का nifty index fund आप लोग चूज कर सकते हैं। बाकी और भी कई लोग हैं जो index fund के साथ बने हुए दूसरे, तो अगर आपका index fund आपके Index को ट्रैक कर रहा है अच्छे तरीके से तो आप लोग उनके साथ बने रहिए। बाकी मैं यहाँ पे बेस्ट इसको इसलिए कह रहा हूँ तो आप लोग उसको छोड़ के मत चले आइएगा, ठीक है। और इसमें एग्जिट लोड नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पांच हजार रुपए अगर आप लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका 1.71 करोड़ रुपीस तक का अमाउंट हो जाता है, ठीक है। पांच साल का इसका सीएजीआर return 3.23 परसेंट रहा है। अब जो चौ, चौथा आप लोगों के सामने मैं index fund रख रहा हूं वो है ICICI Prudential Nifty index fund. इसमें भी आप लोगों को डिविडेंड मिलता है, इन सभी Mutual fund में आप लोगों को डिविडेंड मिलता है, तो डिविडेंड का भी ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं। मुझे ग्रोथ लगता है इसलिए मैं ग्रोथ का रिव्यू करके आप लोगों को बेस्ट बता रहा हूं। अभी इसकी एनएवी बानवे रुपए अठहत्तर पैसे है, ठीक है। चार तारीख को यानी कि कल की एनएवी, मैं पांच तारीख को ये वीडियो बना रहा हूँ, इसकी एनएवी चेंज होती रहती है और मार्केट के हिसाब से, तो उस पर आप लोग ज़्यादा फोकस मत कीजिए। आप लोग इस फंड के परफॉर्मेंस पे फोकस कीजिए। इसने भी काफ़ी अच्छे तरीके से निफ्टी को ट्रैक किया है और मुझे लगता है कि ये फंड भी आप लोगों को ज़रूर देखना चाहिए अपने इन्वेस्टमेंट के लिहाज से, क्योंकि इसका पूरा ट्रैकिंग जो है वो पूरी तरीके से निफ्टी को जो टॉप 50 stock हैं इंडिया के उनको सभी को एक्सपोजर काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन किया है और आपको अपने इन्वेस्टमेंट के लिए ये फंड जरूर चूज करना चाहिए। अगर यूटीआई और आईसीआईसीआई में अगर आप लोग बात करते हैं तो मैं आपको यूटीआई ही रिकमेंड करूंगा। बाकी अगर आप लोग आईसीआईसीआई के साथ भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में ही एग्जिट लोड नहीं है, ठीक है।
और एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो एक्सपेंस रेशियो भी दोनों में सेम है। अगर आप लोग रेगुलर प्लान में जाना चाहते हैं तो यूटीआई को आप लोग चूज कर सकते हैं क्योंकि उसका 0.17% है और आईसीआईसीआई का 0.45% है। तो मैं रिकमेंड करता हूं हमेशा कि डायरेक्ट प्लान को ही चूज करें। तो डायरेक्ट में आप लोग आईसीआईसीआई को चूज कीजिएगा और अगर आप लोग रेगुलर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग यूटीआई को चूज कर सकते हैं। अब आखिरी दोस्तों फंड है वो है एसबीआई का nifty index fund. इसको मैंने आखिरी में इसलिए रखा है क्योंकि इसने दोस्तों निफ्टी को सही तरीके से कहीं-कहीं मायने पे ट्रैक नहीं किया है, ठीक है। ये कुछ ज़्यादा ही एक्टिवली फोकस्ड करता है। दूसरी चीज़ की इसका एक्सपेंस रेशियो भी ज़्यादा है, जैसा कि आप देख सकते हैं 0.29% इसका एक्सपेंस रेशियो है, रेगुलर में 0.69% है। इसलिए मैंने इस फंड को साइड में सबसे आखिरी में रखा है। बाकी ये फंड खराब नहीं है, इसने रिटर्न मार्केट के अकॉर्डिंग भी अच्छे निकाल करके दिए हैं, लोगों को अच्छा रिटर्न दे रहा है ये फंड। और अगर आप लोग इसके पाँच साल के सीएजीआर रिटर्न को देखेंगे तो 2.96% रहा है। तो ओवरऑल अगर आप लोग इस फंड को देखते हैं तो इसमें अभी आप लोगों को बयासी रुपए की एनएवी मिल रही है और इसका एग्जिट लोड 0.20% है। तो ठीक है दोस्तों, ये भी फंड आप लोगों के लिए काफी अच्छा फंड है, एग्जिट लोड काफी कम है इसका। तो आप लोगों के लिए ये पांच बेस्ट फंड है। मैं कहूंगा कि अगर आप लोग निफ्टी के लिए देखना चाहते हैं तो निफ्टी के लिए यूटीआई को चूज कर सकते हैं। और अगर आप लोग Sensex को देखना चाहते हैं, Sensex index को जो फंड आप लोगों का ट्रैक करे तो वो निप्पॉन आप लोग चूज कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से दोस्तों आप लोगों के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए हैं जो कई दिनों से आप लोग पूछ रहे थे कि best index fund कौन से हैं, किसमें हम इन्वेस्टमेंट करें। तो आप इन दोनों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी इन पांचों में से किसी भी फंड के साथ आप हैं तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। पांचों अच्छे फंड हैं अपने अपनी जगह पे, अपने अपने रिटर्न पे और अपने अपने टर्मोलॉजी पे, अपने अपने एग्जिट लोड पे, ठीक है। तो आप लोगों को किसी से निकलने की जरूरत नहीं है अगर आप लोग इन पांचों में से किसी के साथ हैं। बाकी दोस्तों आप लोगों का इससे कोई रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सोशल मीडिया फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी आप लोग मुझे फॉलो करके अपने क्वेश्चन को वहां पूछ सकते हैं। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सके। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।